Delhi नगर निगम चुनावों को लेकर के राजनीतिक गर्मा-गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे में तमाम पार्टियों पर यह आरोप लगातार लग रहे हैं कि उन्होंने पैसे लेकर के टिकट बांट दिए। आज ऐसा ही आरोप aamadmiparty पर लगा है। आपको बता दें, द्वारका विधानसभा के विधायक विनय मिश्रा पर यह आरोप meenuverma ने लगाया है। इसी पर ज्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ पूर्व निगम पार्षद और MCD स्टैंडिंग कमेटी के पूर्व चेयरमैन विजेंद्र यादव जी मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका N27news पर।
जी जी, थैंक यू।
बात इस पर कि द्वारका के विधायक ने जो कारनामा कर दिया है, ये स्क्रीनशॉट सबसे पहले आप दिखा दें दर्शकों को।
देखिए, ये स्क्रीनशॉट है जिसके अंदर में कंप्लेंट है, पुलिस कंप्लेंट है, और ये meenuverma जी हैं, इन्हीं ने कंप्लेंट की है विनय जी मिश्रा विधायक द्वारका के अगेंस्ट। उनका ये आरोप है, इनसे 10 लाख रुपए टिकट के लिए उन्होंने मांगे और उन्होंने दिए परिसीमन से पहले, जब ये सीट एससी एसटी के एक्ट में शायद रही होगी। उसके बाद ये जैसे meenuverma जी जो द्वारका विधानसभा है उसमें aamadmiparty की महिला विंग की अध्यक्ष हैं S T, S C S T की, और उन्होंने जब टिकट नहीं मिली, उनका ये कहना है कि उसके बाद उन्होंने उनसे विनय मिश्रा जी से पैसे अपने वापसी मांगे, लेकिन उन्होंने कहा मना कर दिया, दिए नहीं, और अपनी मौसी तिलोत्तमा चौधरी जी को वो टिकट दे दी वहाँ से। तो ऐसे भ्रष्ट लोगों को जांच के घेरे में बर्खास्त करना चाहिए। राजस्थान के प्रभारी के रूप में वो कार्य देख रहे हैं, विनय मिश्रा जी को वहाँ का प्रभारी बनाया गया है। तो मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं इनके आका का भी इनको आशीर्वाद प्राप्त है, तभी ये लोग ऐसे कार्यों में संलिप्त हैं।
अ, विजेंद्र जी, जिस तरीके से पोस्ट में, अ, लिखा है meenuverma ने कि द्वारका विधानसभा के विधायक विनय मिश्रा ने अरविंद केजरीवाल जी का नाम मिट्टी में मिला दिया, तो क्या इतने सारे कारनामे हुए, इतने सारे मंत्री जेल में हैं, सत्येंद्र जैन जेल में होने के बावजूद मालिशें करवा रहे हैं, क्या नाम मिट्टी में मिलाने की कोई कसर बची थी?
देखिए, अभी जब से ये टिकटें वितरण के बाद जो भी आप डे बाय डे देख रहे होंगे, अखिलेश पति त्रिपाठी जी इनके मॉडल टाउन से विधायक, वजीरपुर से राजेश गुप्ता जी और तीसरे विनय मिश्रा जी, इन लोगों का जो ये इनके रिश्तेदारों के द्वारा टिकटों का वितरण है, इसमें कहीं ना कहीं जो ये कार्य कर रहे हैं, जनता और इनके कार्यकर्ता आहत हैं और दिल्ली की जनता इनको दिखा देगी कि ये जिस तरीके से ऐसे कार्यों में लिप्त पाए जा रहे हैं, ये बिल्कुल एक तरीका गलत है।
जी।
और जो सत्येंद्र जैन जी का, आप देखिए सत्येंद्र जैन जी मंत्री हैं, आज भी जेल में हैं, लेकिन किस जेल में है? जो तिहाड़ जेल है, दिल्ली सरकार के अधीन है। दिल्ली सरकार के अधीन जिस जेल के अंदर वो हैं, वहाँ पर उन अधिकारियों को, उनको बाहर से जो टीम है डॉक्टरों की भेजी जाती है, मालिश कराई जाती है, मसाज कराई जाती है। वो वीआईपी ट्रीटमेंट उन्हीं के लिए बना है। भारत में जितने भी नागरिक हैं, वो चाहे जो हमारे जो मंत्री जी हैं, इनके अलावा दूसरे भी वहाँ पर जिनकी सजा याफ्ता चल रही है, उनकी तो मालिश की वीडियो आपने नहीं देखी होगी, उनकी तो आपने कभी ये नहीं देखा होगा कि जी उनकी मसाज कराई जा रही है। ऐसे मंत्री का तो आप देखिए, आपकी सरकार उनको बचाने के लिए कैसे कैसे कारनामे कर रही है, ये सब वही जानते हैं, जनता जवाब देगी।
इस दिल्ली नगर निगम क्या कुछ मुद्दे रहने वाले हैं भारतीय जनता पार्टी के, और कहीं ना कहीं आरोप इन पर भी है कि कुछ ऐसे कैंडिडेटों को टिकट दे दिया गया है जो नए नए उतरे थे, पैराशूट कैंडिडेट्स उनको कहा जा रहा है, तो इस आरोप पर क्या कहेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़ी पार्टी है और इसके अंदर एक ऐसे कार्य को, प्रोसीजर को अपनाकर टिकट वितरण किया जाता है कि जिसमें राय शुमारी होती है ज़िले के अंदर, वोट पड़ते हैं ज़िले के अंदर, और उस राय शुमारी में जिसको ज़्यादा वोट मिलते हैं उसको ए बी सी कैटेगरी तीन में वहाँ से तीन नाम भेज दिए जाते हैं, पार्टी तय करती है तीन में से। फिर वहाँ की जो कार्य प्रणाली है, सांसद साहब हैं या हमारे प्रदेश का नेतृत्व है, वो सब उस चीज़ में देखते हैं, क्योंकि एक एक वार्ड के अंदर लगभग 20 से 25 लोगों के नाम आते हैं। उनमें से वो जो पार्टी के कर्मठ कार्यकर्ता के रूप में कार्य करने वाले लोग हैं, वो उनको टिकट मिलती है, तो वो अगर चाहे किसी भी तरीके से पार्टी के हित में कार्य करने वाले लोग हैं, उनको टिकट मिला है, वो बिल्कुल टिकट वितरण सही और बिल्कुल सही हुआ है।
aamadmiparty के जो आरोपित विधायक हैं उनके लिए अंत में क्या कहना चाहेंगे जिन पर आरोप लग रहा है?
aamadmiparty के विधायकों पर जिन पर आरोप लगा है, उनको अपने केजरीवाल जी उनके लिए एक ऐसा वो रखें। मेरी मांग है कि उनको बर्खास्त किया जाए, उनको उनके पदों से मुक्त किया जाए और उन पर जो आरोप तय हुए हैं या तय होंगे या ये कार्यशैली उनकी है, उसको वो संज्ञान में लेके ये पूरी दिल्ली की जनता के लिए एक ऐसा कार्य करें जिससे कि उनको अकल लगे कि दूसरा भी कोई ऐसा कार्य करने के लिए सोचे ना।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ विजेंद्र यादव जी मौजूद थे, MCD स्टैंडिंग कमेटी के पूर्व चेयरमैन और पूर्व निगम पार्षद। हमने इनसे बातचीत की। क्या आप लोगों की राय है, क्या वाकई दिल्ली सरकार aamadmiparty में कुछ ऐसा है जो बहुत गलत है? क्या आपकी राय है नीचे comment सेशन में जरूर बताएं और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें N27news। मैं हिमांशु मुदगल, बहुत बहुत धन्यवाद।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।